नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो लेक्चर्स में हम लोग एक डिस्कशन करेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर डिस्कशन करेंगे। आप वीडियो को लास्ट तक बने रहिए, जो कि BSc फर्स्ट सेमेस्टर का एपिसोड चल रहा है। बहुत ही इंटरेस्टेड टॉपिक है ये, ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक के लिए काफी हेल्पफुल होगा और काफी कुछ आपको सीखने में मदद करेगा। आप ऐसा भी सोचेंगे इस कारण से ऐसा होता है, आखिर इस कारण से वो लिक्विड में है, आखिर इस कारण से वो गैस में है, आखिर इस कारण से वो सॉलिड में होता है, सॉलिड में जाने पर इसका स्ट्रक्चर क्यों ऐसा हो जाता है, लिक्विड में जाने पर इसका स्ट्रक्चर क्यों ऐसा हो जाता है। बस हम उसी की बात करेंगे। कुछ ऐसी ही बात हाइड्रोजन बॉन्ड में देखने को मिलती है, कुछ ऐसी बात हाइड्रोजन बॉन्ड में देखने को मिलती है। कुछ ऐसे महान लोग थे जिनका नाम था, इन 1920 में Latimer and Rodebush introduced the idea of hydrogen bond to explain the nature of association in liquid state of substance. उन्होंने देखा कि आखिर लिक्विड स्टेट में कि जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो इकट्ठा क्यों हो रहे हैं, वो पास-पास क्यों रहते हैं, आखिर किस रीजन कारण होते हैं पास-पास। और वो मॉलिक्यूल्स उन्होंने देखा क्योंकि इस स्पेशल मॉलिक्यूल को उन्होंने स्टडी की, वाटर, अमोनिया, हाइड्रोजन फ्लोराइड में आखिर क्या रीजन है, क्यों होता है ऐसा एसोसिएशन, क्यों होता है, हम उसी की बात करेंगे, उसी पर डिस्कशन करेंगे। तो आखिर क्या रीजन है, उस रीजन को हम देखते हैं, आखिर क्या है, उसी की हम बात करेंगे। तो वह कंडीशंस क्या थी, उस कंडीशन को लेकर हम देखें तो उसमें कंडीशंस ये थी कि अगर मान लो इज्यूम कर लो ये हमारा क्या है, हाइड्रोजन है और ये क्या है, फ्लोराइड होता है। सभी को पता है हाइड्रोजन फ्लोराइड होता है। हाइड्रोजन फ्लोराइड को हम लिक्विड स्टेट में देख रहे हैं। ये hydrogen fluoride single covalent bond से बंधा हुआ है, लेकिन क्या होता है, इसकी इलेक्ट्रॉन इतनी ज्यादा होती है कि इस पर क्या बनता है, पार्शियली निगेटिव चार्ज बनता है और इस पर क्या होता है, पार्शियली पॉजिटिव होता है। इससे हाइड्रोजन फ्लोराइड का जो लिक्विड होगा तो ढेर सारे मॉलिक्यूल्स होंगे। एक मॉलिक्यूल इसके बगल में और खड़ा था, वो हाइड्रोजन था और ये क्या था, फ्लोरीन। फिर वही प्रश्न बना कि इस पर क्या बन गया, पॉजिटिव, इस पर क्या बन गया, निगेटिव। अब होता क्या है कि ये जो चार्ज आपको दिख रहा है, ये चार्ज जो होता है ये पार्शियली बहुत बड़ा चार्ज नहीं है, बहुत छोटा सा चार्ज होता है, और जिसके कारण क्या होता है, इस मॉलिक्यूल के अंदर क्या बन जाता है, डाइपोल। और ये भी क्या होता है, डाइपोल। और ये जो डाइपोल होता है, इन डाइपोल डाइपोल में निगेटिव और पॉजिटिव के बीच इलेक्ट्रोस्टैटिक इंटरेक्शन होने लगता है, जो कि नॉन केमिकल फोर्स में कंसीडर होता है एंड वीक बॉन्ड में होता है, और जिसको उन्होंने नाम दिया कि वो थ्री डॉटेड लाइन से इंटरेक्शन कर रहे हैं, जिसकी वजह से वो थोड़ा पास पास आ रहे हैं और अपने स्टेट को चेंज कर रहे हैं। ये लिक्विड फॉर्म में है, ऐसे मॉलिक्यूल्स बनते रहेंगे। लेकिन उन्होंने देखा कि अगर इसी हाइड्रोजन फ्लोराइड को, मतलब ये लिक्विड स्टेट में ये बॉन्डिंग ऐसे होती जाएगी, फिर हाइड्रोजन फ्लोराइड होगा, फिर कोई हाइड्रोजन फ्लोराइड आएगा, ये क्या होगा, पॉजिटिव होगा हाइड्रोजन, ये क्या होगा, निगेटिव होगा, फिर यहाँ पे थ्री डॉटेड लाइन होगा, और इसी थ्री डॉटेड लाइन को क्या नाम दिया गया, एक वीक बॉन्ड नाम दिया जिसका नाम था Hydrogen bond. क्या नाम था? Hydrogen bond, जिसकी स्ट्रेंथ जो होती है वह 3 से लेकर 10 किलो कैलोरी पर मोल होती है, मीन्स पर बॉन्ड की होती है। यह हाइड्रोजन फ्लोराइड में देखा गया लिक्विड में ये एक लीनियर स्ट्रक्चर्स में होते हैं, और ये जो बॉन्ड होता है नॉन केमिकल बॉन्ड में देखा गया। फिर इसी का जब उन्होंने सॉलिड को देखा तो ये देखा कि यही जो हाइड्रोजन फ्लोराइड होता था, यही हाइड्रोजन फ्लोराइड कुछ जिगजैग में दिखा। किसमें दिखा? जिगजैग में दिखा, लेकिन वो जिगजैग में एक दूसरे के साथ एक बीकर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन से बंधा हुआ था। वह जो बीकर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन था जिसका नाम क्या था, वो बीकर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन का जो नाम था वह था Hydrogen bond. Hydrogen bond था। इज्यूम करो ये भी निगेटिव होगा, ये क्या होगा? पॉजिटिव, ये भी क्या होगा? पॉजिटिव होगा, ये क्या होगा? निगेटिव होगा। ये थ्री डॉटेड बॉन्ड, ये भी थ्री डॉटेड बॉन्ड होगा, यहाँ पर भी क्या होगा? पॉजिटिव और क्या होगा? निगेटिव। रहा प्रश्न ये जो होता है ये जिगजैग में है, किसमें है? जिगजैग स्ट्रक्चर में चला गया हाइड्रोजन फ्लोराइड। और ये जो हाइड्रोजन फ्लोराइड आपको दिख रहा है ये किसमें चला गया? सॉलिड में, और स्ट्रक्चर भी बदल गया, जिगजैग में हो गया, और ये किसमें हो गया? लीनियर में हो गया, और जिसकी वजह से ये एसोसिएट हो रहा है, ये एसोसिएट से हो रहा है, ये थोड़ा सा और पास पास आ रहा है। लेकिन यही चीज जब गैस में देखी गई तो हाइड्रोजन फ्लोराइड, हाइड्रोजन फ्लोराइड बहुत दूर दूर दिखे गए, मतलब इनके बीच डिस्टेंस बढ़ने से कूलम्बिक फोर्स कम हो गया, जिसको आपने कभी सुना होगा एफ इनवर्सली क्या होता है, Q1 और Q2 upon R square. Means यहां पर कोई भी ऐसा इंटरेक्शन नहीं देखा गया कि जो Hydrogen bond में इसको कन्वर्ट कर दे, इस डाइपोल डाइपोल को Hydrogen bond में कन्वर्ट कर दे। तो इसी वजह से यहां पर Hydrogen bonding क्या है, एब्सेंट हो गई, और यहां पे Hydrogen bonding की वजह से इनमें क्या हो गया, एसोसिएशन हो गया। ये एसोसिएशन इसी प्रकार होता है। लेकिन हमें ये जानना है कि आखिर ये कहना क्या चाह रहा है, इसकी थियोरेटिकल, थियोरेटिकल वैल्यू अगर देखें तो कह क्या रहा है, the attraction force that bind hydrogen atom of one molecule, मतलब हाइड्रोजन एटम के वन मॉलिक्यूल्स को, चलो ये मॉलिक्यूल है, इसके हाइड्रोजन को बाइंड कर रहा है, ठीक है, बाइंड कर रहा है विथ इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम, ठीक है, किसको कर रहा है, वन मॉलिक्यूल जो है विथ इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम, जिसमें क्या है, फोन है of another molecules, other molecule का फोन एटम मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है। अब आप खुद देख सकते हैं इस हाइड्रोजन फ्लोराइड में फ्लोरीन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, और सबस्टेंस क्या हो, सेम हो या क्या हो, डिफरेंट हो, तो हाइड्रोजन फ्लोराइड हाइड्रोजन फ्लोराइड क्या है, सेम है। और जिसमें क्या होता है, सिंपल वर्ड में समझ लो, मतलब अगर हाइड्रोजन की कॉलिंग करेगा, अगर फ्लोरीन करेगा, ऑक्सीजन करेगा, नाइट्रोजन करेगा, तो हाइड्रोजन उसके साथ बोलेगा हाई, मतलब Hydrogen bonding. अदरवाइज कोई दूसरा करेगा तो कहेगा wrong number, that is no bonding. मतलब फोन के साथ हाई, अगर फोन है तो उसके साथ हाई होगा, Hydrogen bonding होगी। तो चलो ये हो गया Hydrogen bonding. अब देखो ये सेम सबस्टेंस है, ये डिफरेंट सबस्टेंस के साथ भी हो सकता है। अगर एज्यूम करो मैंने क्या, ये हाइड्रोजन फ्लोराइड एक सबस्टेंस का मॉलिक्यूल है और मैंने दूसरा ले लिया वाटर मॉलिक्यूल ले लिया, तो आप सबको पता है कि बॉन्डिंग होने के लिए अपने को प्रॉपर में कर लेता है। ये फ्लोरीन वन सबस्टेंस निगेटिव, ये क्या है पॉजिटिव है, हाँ, ये हाइड्रोजन भी क्या है पॉजिटिव होगा, या ऑक्सीजन के रिस्पेक्ट में क्या होगा निगेटिव होगा। तो यहाँ पर जो थ्री डॉटेड बॉन्ड होगा वो क्या है हाइड्रोजन फ्लोराइड और वाटर के बीच होगा। तो वन मॉलिक्यूल्स का हाइड्रोजन और वन मॉलिक्यूल का क्या है मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है, फोन वाला है, ये भी क्या कर रहा है Hydrogen bonding कर रहा है। अब हम ये प्रश्न आज ये सीखना चाहेंगे, आखिर वो जो ये थ्री से टेन किलो कैलोरी ये रेंज दिखा रहा है कि ये बॉन्ड जो होता है वीक में आता है, जिसको मॉडरेट बॉन्ड कहते हैं, और इसे केमिकल बॉन्ड क्यों नहीं कह रहे हैं, इसको नॉन केमिकल बॉन्ड इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि यहाँ पे कोई इलेक्ट्रॉन का रोल नहीं है कि इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हो रही है, इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हो रहा है, इलेक्ट्रॉन डोनेट हो रहा है, ऐसा कोई वर्ड आया? जब ऐसा वर्ड आता है वहां पर एक्चुअल केमिकल बॉन्ड होता है, जिसको स्ट्रॉन्ग बॉन्ड आप कहते हैं, covalent bond, electrovalent bond, coordination bond, वहां पर ही आता है। लेकिन यहां पर ऐसा कुछ हुआ नहीं हुआ। अब हम सेकेंड पॉइंट आपसे बताना चाहेंगे कि कैसे आप पहचानेंगे कि किन मालिक्यूल किन मालिक्यूल में Hydrogen bonding है, और अगर Hydrogen bonding है तो उनके स्टेट चेंज होंगे, उनके स्टेट चेंज होंगे, कंफर्म है। जनरली जो Hydrogen bonding होती है आकर in liquid and a solid state, in gas state hydrogen bonding is absent. उसका रीजन क्या होता है, मालिक्यूल काफी डिस्टेंस में होते हैं और ये खुद ही एक बहुत वीकर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है। आप खुद समझ सकते हैं कि ये क्या है, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। चलिए हम नेक्स्ट बात को आगे बढ़ाते हैं। नेक्स्ट बात क्या कर रही है, ये बहुत गजब की बात है, ये बहुत कुछ आपको सिखा देगी, जो क्या है कंडीशन फॉर Hydrogen bonding. ये आपको बहुत कुछ सिखाने वाली है कंडीशन फॉर Hydrogen bonding. तो ध्यान दें, one molecules donor atom with lone pair and polar hydrogen. ध्यान दें कि एक मालिक्यूल जो हो, जो डोनेट कर रहा हो, जिसके पास इलेक्ट्रॉन ज्यादा हो, मतलब लोन पेयर हो, उसके साथ उसके साथ जो हाइड्रोजन जुड़ा हो वो पोलर हो। और फिर क्या कर रहा है, other molecules hydrogen with more electronegative हो, मतलब जो अदर मालिक्यूल हो उसका हाइड्रोजन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव। जैसे एग्जांपल देख लें, ये जो हाइड्रोजन है और क्या है फ्लोराइड है, हाइड्रोजन फ्लोराइड, फ्लोराइड फ्लोराइड के पास कितने लोन पेयर होते हैं सबको पता है, थ्री लोन पेयर होते हैं। और ये सबको ये मालूम होना चाहिए कि जो लोन पेयर होते हैं उनका निगेटिव चार्ज एटम से क्या होता है ज्यादा होता है, तो यहाँ पे निगेटिव होगा और इसके रेफरेंस में यहाँ पे क्या होगा पॉजिटिव।
इस फ्लोरीन के रिस्पेक्ट में हाइड्रोजन क्या होता है, पॉजिटिव होता है। तो यहाँ पर देखो ये निगेटिव क्या होगा, पॉजिटिव हुआ। तो बताओ फ्लोरीन के पास लोन पेयर भी है और पोलर हाइड्रोजन भी है। दूसरा हम देखते हैं कि जैसे चलो मान लीजिए सेम सबस्टेंस का ही है, ये हाइड्रोजन ये क्या है, फ्लोरीन है। तो अब बताओ फ्लोरीन पे क्या बनेगा, पॉजिटिव बनेगा, ये क्या होगा, निगेटिव होगा। तो बताओ जो ये हाइड्रोजन है, अब देखो डोनर एटम क्या है, एक मॉलिक्यूल का जो donor atom with lone pair and polar hydrogen, ये तो बात बन रही पहला वाला। दूसरा देख रहे हैं other molecules hydrogen with the more electronegative atom, देखो है कि नहीं hydrogen with the more electronegative atom. अब यहाँ पे क्या होगा, थ्री डॉटेड बॉन्ड बन गया, थ्री डॉटेड बॉन्ड बन गया, बात बन गई। अच्छी बात है, सिंपल अच्छी बात है। ऐसे ही हम लोग देखेंगे वाटर केस में, वाटर भी ऐसा कुछ करेगा, वाटर भी ऐसा कुछ करता है। यहाँ पे क्या होगा, निगेटिव होगा। वाटर के पास आप सबको पता होगा कि वाटर के पास कितने लोन पेयर होते हैं, बताओ। वाटर के पास सबको पता होगा वाटर के पास कितने लोन पेयर होते हैं भाई, ये तो सभी को पता होगा कि वाटर के पास टू लोन पेयर होते हैं। आप बताओ लोन पेयर वाला हो गया कि नहीं, लोन पेयर वाला हो गया, इसके साथ पोलर हाइड्रोजन है, यस है, तो ये भी प्लस पॉजिटिव होगा, ये भी पॉजिटिव होगा। अब बताओ अगला वाटर मॉलिक्यूल का हाइड्रोजन आया, ये क्या है, ऑक्सीजन, मे बी, मे बी ऑक्सीजन, ये क्या है, पॉजिटिव, ये क्या है, निगेटिव है। तो बताओ डोनर वाले के साथ क्या है, लोन पेयर और पोलर हाइड्रोजन है, और ये जो हाइड्रोजन अगले मॉलिक्यूल्स का है वो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव जुड़ा है, इसका मतलब यहाँ पे थ्री डॉटेड बॉन्ड बनेगा, हाइड्रोजन बॉन्ड बनेगी। मतलब ये प्योर स्टेट में भी ऐसा काम कर रहा है। इंप्योर में अगर हम देखें, अगर इंप्योर में देखें ये क्या है, हाइड्रोजन फ्लोराइड है और ये क्या है, वाटर है। तो बताओ ये भी वही प्रश्न बनेगा, वही प्रश्न बनेगा, ये निगेटिव होगा क्योंकि इसके पास लोन पेयर होता है, थ्री लोन पेयर, ये क्या होगा, पॉजिटिव होगा। ये मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है with lone pair with polar hydrogen, ये क्या है, जो हाइड्रोजन जुड़ा हुआ है अदर मॉलिक्यूल्स का वो विथ मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है, यहाँ पे थ्री डॉटेड बॉन्ड बनेगा। ये किसके बीच बताओ, हाइड्रोजन फ्लोराइड के बीच बना और किसके बीच बना, वाटर के बीच बना। बना कि नहीं बना, अच्छी बात है, अच्छी बात है, समझ में अभी आ रही होगी। लेकिन चलो देखते हैं क्या ये बॉन्डिंग हो सकती है। ध्यान से देखें, एसिटिलीन में देख रहा हूं carbon triple bond, carbon hydrogen. देखिए Hydrogen bonding होने के लिए जो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है वो फोन है और उसके साथ ये एसपी कार्बन भी दिया गया है और कुछ केस में क्लोरीन भी होता है। तो चलो देखेंगे क्या हम यहाँ पर Hydrogen bonding करा सकते हैं, क्या करा सकते हैं यहाँ पर Hydrogen bonding. देखिएगा आप सबको पता होगा कार्बन की तीन स्टेट होते हैं, कार्बन तीन स्टेट में पाया जाता है, एसपी में, sp2 में और sp3 में। जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है वह 3.25 सबसे ज्यादा होती है, 2.75 और 2.5 होती है। तो बताओ यहाँ पे मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है, बहुत ही ज्यादा होता है, एसपी होता है एसिटिलीन। तो बताओ यहाँ पर तो बात बन गई कि यहाँ पर जो ये कार्बन होगा इस पर निगेटिव होगा, हाइड्रोजन क्या होगा, पॉजिटिव होगा, इसके रेफरेंस में पॉजिटिव है, ये क्या है, निगेटिव है। तो एक बात तो बन रही कि जो आपका हाइड्रोजन है वो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम से जुड़ा हुआ है, लेकिन जो डोनर है, जो निगेटिव चार्ज वाला अदर मॉलिक्यूल्स का एटम है, उसके पास कोई लोन पेयर ही नहीं है। पोलर हाइड्रोजन तो दिख रहा है लेकिन लोन पेयर नहीं है, तो Hydrogen bonding नहीं होगी। मतलब ये प्योर स्टेट में Hydrogen bonding नहीं करेगा। लेकिन अगर यही एसिटिलीन को अगर हम देखें, अगर इसी एसिटिलीन को अगर हम आपके साथ बस थोड़ी सी बात को शेयर करें कि अगर यही एसिटिलीन अगर यही एसिटिलीन किसके साथ आ जाए, वाटर के साथ आ जाए, किसके साथ आ जाए, वाटर के साथ आ जाए, तो मे बी आप, आप बता सकते हैं यहाँ पर Hydrogen bonding हो सकती है, क्योंकि ये डोनर एटम क्या है, नेगेटिव है विथ लोन पेयर, ये क्या है, पोलर हाइड्रोजन है, बात बन रही डोनर के साथ क्या है, विथ लोन पेयर और पोलर हाइड्रोजन है। और अदर मॉलिक्यूल जो आपका एसिटिलीन दिख रहा है उसमें हाइड्रोजन क्या है, पॉजिटिव है विथ मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो यहाँ पर Hydrogen bonding हो गई। मतलब जो एसिटिलीन होती है वो वाटर के साथ Hydrogen bonding करेगी, थ्री डॉटेड बॉन्ड बनेगा, Hydrogen bonding होगी और मजा आ जाएगा। उस बॉन्डिंग की वजह से उसमें क्या हो जाएगा, एसोसिएशन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एसोसिएशन। तो बॉन्डिंग के कारण क्या होता है, स्ट्रक्चर भी क्या होते हैं, बदल जाते हैं, स्ट्रक्चर भी बदल जाते हैं। थोड़ी सी अगर हम बात आपके साथ और भी शेयर करेंगे कितने नंबर ऑफ Hydrogen bond बनते हैं, कैसे बनते हैं, उस पर भी हम डिस्कशन करेंगे। तो चलो अपने इस एपिसोड को फिर आगे बढ़ाते हैं। अगली बात क्या होती है, अगली बात आपसे क्या कही जा रही है, गजब की बात है, characteristic of hydrogen bond. Hydrogen bonding occur when hydrogen atom is linked with the phone. मतलब क्या होता है, जब हाइड्रोजन एक मॉलिक्यूल का किसके साथ लिंक होता है, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम फोन, मतलब फोन के साथ हाई, फ्लोरीन ऑक्सीजन नाइट्रोजन साथ क्या होता है, एक मॉलिक्यूल का फ्लोरीन ऑक्सीजन नाइट्रोजन और दूसरे मॉलिक्यूल का हाइड्रोजन के बीच जब आमने सामने होंगे तो हाई होगा, हाई होगा, अदरवाइज रॉन्ग नंबर, मुंह को फेर लेगा, कोई भी इंटरेक्शन नहीं होगा। दूसरी condition, hydrogen bond generally non chemical bond. क्या होता है, नॉन केमिकल बॉन्ड होता है। It is donated three dotted line, इसको थ्री डॉटेड लाइन से इंडिकेट किया जाता है। ये भी बातें आपको समझना रहेगी। Bond energy hydrogen bond is range three to ten kilo calorie, three to ten kilo calorie. आप इसका स्क्रीन लेते रहें इस मैटर को, थ्री टू टेन कैलोरी। दूसरी बात होती है hydrogen bond strength about one upon ten, one upon ten covalent bond, मतलब कोवैलेंट बॉन्ड का वन अपॉन टेन ही भाग होता है Hydrogen bond. आप खुद समझ सकते हो कितना कमजोर बॉन्ड है। फिर करा hydrogen bond strength decreases, decrease करता है with decrease electronegativity, increase size of atom. मतलब जो Hydrogen bond होता है उसका स्ट्रेंथ जो होता है घटता है अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी घट रही है और साइज ऑफ एटम बढ़ रहा है, ऐसी सिचुएशंस होती है। सिक्स पॉइंट। और आपको मैं खुद यहाँ पर देखो दिखा रहा हूँ कि ये क्या होती है। अब खुद बताएं कि इस बेसिस पर अगर मैं थोड़ा सा आपको डाटा देता हूँ, थोड़ा सा डाटा बताना चाहूँगा कि इस नॉर्मल डाटा को अगर देखा जाए, इस नॉर्मल डाटा के बेसिस पर क्या होता है कि जो हाइड्रोजन, इसकी जो बॉन्ड एनर्जी होती है पर बॉन्ड की जो होती है हाइड्रोजन फ्लोराइड जो दिखता है, इसकी जो एनर्जी होती है वह टेन किलो कैलोरी होती है पर बॉन्ड। और जो इसकी होती है ऑक्सीजन हाइड्रोजन पीस जो होती है उसकी जो Hydrogen bonding की जो एनर्जी होती है वह होती है seven kilo calorie, seven kilo calorie. और जो इसकी होती है वह अबाउट आपकी क्या होती है, क्योंकि Hydrogen bond जो होता है थ्री से स्टार्ट ही होता है, तो हम इसको थ्री किलो कैलोरी आपको यहाँ पे इंडिकेट कर रहे हैं। कितना? थ्री किलो कैलोरी इसको इंडिकेट कर रहे हैं, तो थ्री किलो कैलोरी आपको नजर आएगा। कितना? थ्री किलो कैलोरी होती है। अब इस बेसिस पे क्या होता है, एक Hydrogen bond मतलब स्ट्रेंथ में फिर देखा भी बताया गया था कि क्या होती है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी घटने पर और साइज बढ़ने पर, साइज बढ़ने पर और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी घटने पर क्या होती है, Hydrogen bonding का स्ट्रेंथ घटता है। खुद समझ सकते हैं कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी नाइट्रोजन सबसे कम होती है और साइज में आप सभी पता होगा पीरियड में जब हम लेफ्ट टू राइट चलते हैं साइज डिक्रीज करती है। मे भी आप सबको पता होगा नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और फ्लोरीन जब हम पीरियड में लेफ्ट टू राइट चलेंगे साइज डिक्रीज करती है। साइज में सबसे बड़ा क्या होता है, ये होता है। तो साइज में तो, तो बड़ा हो गया, ये क्या हो गया, decreasing order of size, decreasing order of size हो गया। और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में कौन ज्यादा होता है बताओ, साइज छोटी, इलेक्ट्रोनेगेटिव सबसे ज्यादा कौन होता है, फ्लोरीन होता है। तो जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे कम होगी, साइज सबसे बड़ी होगी, उसका स्ट्रेंथ सबसे कम होगा। तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इसकी कितनी थ्री होती है, इसकी थ्री पॉइंट फाइव होती है, इसकी क्या होती है, फोर होती है। ये साइज में बड़ा भी है, इलेक्ट्रोनेगेटिव छोटा भी है, इसकी वजह से इसका स्ट्रेंथ बहुत ही कम होता है। और उसके साथ साथ मैं कमाल का टर्म आपको बताने जा रहा हूं, आप और भी बता सकते हैं कि किसका स्ट्रेंथ ज्यादा होता है। आखिर इसको भी थोड़ा सा देख लेते हैं क्या कहना चाह रहा है। ये पॉइंट बहुत गजब का है, इसको तो आपको समझना ही पड़ेगा। आखिर ये पॉइंट क्या कहना चाह रहा है, ध्यान दें। ये तीन पॉइंट को आपको समझ में आना चाहिए कि किसमें ज्यादा स्ट्रेंथ होता है। इज्यूम कर लो, पहला कंडीशन मैं कह रहा हूं, इफ हाइड्रोजन क्या हो, सेम हो, पर डोनर एटम क्या हो, डिफरेंट हो। डोनर एटम का मतलब होता है एक मॉलिक्यूल का एक इन हाइड्रोजन वाला और दूसरे मॉलिक्यूल का जो डोनेट कर रहा है, जो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम फोन वाले की अगर हम बात करें, उसमें किसके पास डोनेबिलिटी ज्यादा है उसको हम डिसाइड करेंगे। तो ध्यान दीजिएगा, यहां पर हाइड्रोजन तो फिक्स है, यहां पर फिक्स है, यहां फिक्स है, लेकिन जो डोनर मॉलिक्यूल्स एटम है वो क्या है, डिफरेंट है। तो ऐसी सिचुएशन में डोनरेबिलिटी जिसकी ज्यादा होगी वह स्ट्रॉन्गर Hydrogen bonding को शो करेगा। तो आप सबको पता होगा कि ऑक्सीजन, फ्लोरीन और नाइट्रोजन अगर देखा जाए तो यहां पर खुद समझ सकते हैं कि जो नाइट्रोजन होता है उसके पास भी लोन पेयर होता है, ऑक्सीजन जो होता है उसके पास भी लोन पेयर होता है, और फ्लोरीन जो होता है उसके पास भी लोन पेयर होता है। तो बताओ कौन आसानी से डोनेट करेगा, कौन अच्छा डोनर होगा? तो बेस्ट डोनर वो होगा जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होगी। जैसे आपने सुना होगा electron pair donor is the base, तो बेस किसको देता है, इलेक्ट्रॉन किसको देता है, एसिड को। तो हाइड्रोजन आप सबको पता है एसिड का काम करता है। तो बताओ यहां पर इसकी इलेक्ट्रॉन सबसे ज्यादा है, बताओ ये क्या होगा, ये स्लो डोनेट करेगा, ये स्लो करेगा, ये स्लो डोनेट करेगा और ये क्या करेगा, फास्ट करेगा। उसका रीजन इसकी इलेक्ट्रॉन थ्री होती है, इसकी क्या होती है थ्री पॉइंट फाइव, इसकी क्या होती है फोर होती है। तो गुड डोनर गुड स्ट्रेंथ। तो बताओ इसमें स्ट्रेंथ किसका ज्यादा होगा, स्ट्रेंथ में सबसे अच्छा स्ट्रेंथ होगा, पहले नंबर पर आ जाएगा ये, ये वाला जो होगा सबसे ज्यादा स्ट्रेंथ होगा, सबसे ज्यादा स्ट्रेंथ इसका होगा, और ये आ जाएगा दूसरे नंबर पर, और ये हो जाएगा तीसरे नंबर पर। तो बताओ यहां पर तीसरे नंबर पर कौन आ रहा है, फ्लोरीन, क्योंकि फ्लोरीन की क्या होती है इलेक्ट्रॉनिक सबसे ज्यादा होती है।
सेकेंड केस है, अगर क्या हो रहा है कि आपका हाइड्रोजन क्या है, जो डोनर एटम है वो क्या है, सेम है, लेकिन जो हाइड्रोजन है उससे जुड़ा हुआ जो एटम है, इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है, वो क्या है, डिफरेंट है। तो ऐसे केस में ध्यान देंगे, क्योंकि डोनर तो सेम है, तो ऐसे केस में हाइड्रोजन का चार्ज डिसाइड करेगा, जितना ज्यादा चार्ज होगा उतना ज्यादा क्या होगा, इंटरेक्शन होगा। तो एज्यूम करो एक्स और वाई में ये दो दिख रहे हैं, एक्स और वाई, अगर मैं कर रहा हूं वाई की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है, ये नेगेटिव चार्ज क्या है, ज्यादा है किससे बताओ, एक्स से ज्यादा है। तो यहां पे ध्यान दीजिएगा, जितना ज्यादा चार्ज होगा उतना ज्यादा क्या होगा, इंटरेक्शन होगा। तो ऐसे केस में स्ट्रेंथ जो होगा वाई वाला क्या हो जाएगा, ज्यादा।